वाले समय में अलमोडा के लिए 35 कोड़ों पर रिलीज हुए और हम पेजल पर प्रात्मिक्ता है जितनी पंपिंग पेजल योजना रुकी हुई थी उनको पूरा करने के लिए पैसा बजट में लूकेशन हो गया है और पेजल हमारी प्रात्मिकता है बिना पेजल के तो जीमन कैसे चलेगा कैसे लोग रहेंगे एक और कॉलर मेरे सा जुड़ गए हैं हेलो सवाल पूरा नहीं होता है तुवारी कॉल आ जाती है सर इतनी डिमांड है सर आपकी हैलो हां जी अपना नाम बताईए मेरा नाम सुरेंद रहांदा है मेरा दून से बोल गांसा जी सवाल अधेर जो जो बारत सरकार की योजना है JNU Daarम में है और भी है इनके लोगों के लिए जो एक विकनौमिक सिक्शन के लिए आवाज की है और JNU Ka जरीए भी हम जो है वो पनरवास की नीद बना रहे हैं जो हमारी मलीन बस्तियों में लोग रहरे हैं उनके एक वारे कारी कर रहे हैं कैबनेट का एक फैसला भी ओगया है कारी चालू है हम ये इसमें जो भारत सरकार की स्कीमे है जो राज्जी सरकार जो नीती बनाने जा रही है उस से आने वाले समय में जो वहाँ पर आवास के लिए कुछ सुवधा हैं में उपलब्द कराएंगे। कास्तकारों के लिए बागवानों और मार्केट उपलब्द कराने की बात यह कई बार हो चुकी है, सर्थ और पर… कारते हमारे। बार्टों के लिए कमया है、 इस Τοमी पहता है, ऐसके बार्ट आप यहां चरथताा कना यह कंगाने में थाची कुछिन भार्त करेंद बारत को सबसे नहीं है, जो अधरा के इस्यों कि है रहा है, जो हमारा मैने कि अनसे को क्छिर पतुड से मार्केट्टर में आए हुआ है लेकिन वालु के जो किसम चाहिए हमारे पहाड पर नहीं होता है तो बहुत दो कर से चेत्र में बार्गभानी करते में बहुत हमनों को जो है तेजी से काम करना है ताकि हमारे जो उपाजें उसका अच्छा अपना सवाल पूछिए इसके संबंद में तरी यह किस विखाग से संबंदित है यह उत्रखंड टेक्निकल बोड़े से इसके दोड़ा कराई गए हैं तरी एक्जाम ने मैं इसमें जानकारी ले लूगा और अगर आप मझे एक पत्र लेख देंगे तो मैं आपका अड्रस मुझे मिल जागा तो मैं आपको जवाब भिजबा दूगा मैं पता लगाँगा इसके बारे में कि क्या कारणा है मैं पता लगाँगा जिस तरीके की आपने एक गुष्णा करी थी कि जो सरकारी नौकरियों में एक और कॉलर हमारे साथ जुड़ गए हैं जी अपना सवाल पूछिए अपना नाम बता जीजे सबसे पहले और कहां से बोल रहे हैं अगर अगर आपके पिता जी के नाम पे काड़ था और उनका जो है स्वरगवास हो गया है तो उनका काड़ आपके नाम पे बन सकता है और आप जरूर अपने जाके जो अधिकारी हैं उनसे बात कीजिए और ये दिक्कत होती है तो मुझे पत्र लिग के भेज़ जीए पते के साथ तो फिर में उसमें करवाए करवाद हुए हैं सर हम लोग बात कर रहे था हैं एंप्लाइमेंट जनरेशन के लिए आपने कहा 35 साल से ज्यादा उमर के जो लोग हैं या 40 साल तक की उमर तक आपने कर दिया था क्या खास सोच इसके पीज़र हैं क्योंकि कई साल की जो अमर में हमने बढ़ाई है सीमा यह किमल उत्रा संट के लोगों के लिए हैं जो हैं के हमारी जुमा हैं ताकि उनको नौकरियों में जो गर्मन जॉब्स हैं उसमें आने में तो आसे एक अफसर और मिल जा हैं अदर सूक्ष में लगू वा मध्यम उद्योग विभा लगी थी तो यह चोटी इंडस्ट्री इसका हमारा टर्नॉवर भी अच्छा है इससे इंपलामिन्ट जेनरेशन भी होता है इसमें हैंड़ों इंडस्ट्री भी आती है हैंडिक्राफ इंडस्ट्री आती है मीऊं पुरा परथान है राजियों सरकार का हमने हैं लुचा भारत सरकार की जो स्कीमे आती है उसमे ैं उसमें हर गौँं में तो हम मदद ना नहीं कर पाते हैं लेकिन लेकिन वारत क्ल利 analysis ऐसे कुछ आए बाधे करके मोसका जल्दिया कर रहरे हैं हेलो हां बताइए बताइए या नाता काईए दे जी जी तो ड़को देंकेड़े आप दखास ले करके कल सबरे मुख्य मंद्थरी आवास में आ जाई सावे देश वजह जे मैं आपकी मदद कर दूगा लेकिन हॉस्पिटल का वो लेकर एक आईगा एस्टिमेट जो खर्चे का उन्हों आपको दिया होगा पैसा अस्पताल को जाएगा सर जो इन्फरेस्ट्रक्चर की हम बात कर रहे हैं हॉस्पिटल की हम बात कर रहे हैं बड़े शहरों में तो अस्पताल खुल रहे हैं लेकिन गाउं गाउं में मेडिकल फैसिलिटी इसमें हैं तो हमाई जो ग्रामीर स्वास जबाए हैं उसमें आप जानते हैं कि CSE होते हैं प बड़ा कि तीन साल कर दिया, जो वेतन था उसको डबल कर दिया है, और विशेशरगियों का तो चौगना कर दिया है, तो हम तो बहुत इंसेंटिव्स दे रहे हैं कि हमारे डॉक्टर जो है पहाणों पे जाएं जब ट्रांसफर करते हैं, यहासे पहाणों पे तो लोग डॉक से यहां से मभीवियस कर रहे हैं वो साल दो साल कम से कम परवती जन्पदों में जा करके सिवा कर रहे हैं वो कुछ अगर आप बहुत संग्षेट में बता पाए हमारे को हमारे दरस्फों को देगी हर चेतर में चाशिक्षा के चेतर में स्वास के चेतर में पेजल के चेतर में हमारी विशेश योजना है हमारा ध्यान है हमें पता है कि чески लोग की क्या तकलीफ है जो सीमान जन्पद है वाह पकर करम काम करें उनको ज़्यादा वेतन देते है जो फिछले छ क्छाइत रहे हैं उनके विकास के लिए पहली बार सरकार ने अलग से पिछला छस्भ विकास एक कोष्ष बनाया है जो जिला आंदुलन की भावना थी कि हम उत्राखंडी बने और लेकिन राज सरकार की सोच परवती छेत्रों के विकास के लिए पिछले छेत्रों के आसे हम कमिटेड हैं कटिबद हैं और गैरिसन में हम इसी लिए जा रहे हैं ताकि लोगों को विश्वासों कि सरकार पहाड़ों में आ जाता हूं कि अंदर अपना टीवी की आवाज बंद कर दीजी आप पुछ रहा है पुछ रहा है पुछ रहा है और सरकारी इंजिनेरिंग कॉलेज तो काफी हो गये हैं जिसमें कम से कम प्रतिवर्थ पचास हजार से ज्यादा लिज्जार्शी लगवत पास आउट करते हैं परन्तु उनके रोजगार के लिए सिटकुल में हाला कि सरकार ने सकतर परसेंट का रिजर्वेशन कर रखा है लेकिन वो वेतन इतना कम देते हैं कि उनका घर का खट बच्चे का नहीं चल सकता उनके पॉकेट मनी भी नहीं चल सकती है अब यह जो इंडस्ट्री से देखे स अब जो यह जो न्यूंतं मजदूरी हमारी वरकमन के लिए होती है वह तो हमने निजाजित कर रखी है लेकिन जो इंजिनियर्स हैं उनकी जो क्या पेस के लिए क्या उनको मिल रहा है यॉन्हों बहुत अच्छी बात मिरे धियर में लाएं मैं पता लगाँगा कि इसमें क् और बात करेंगे Chamber of Commerce से, Industries से, CII से, PhD से कि उत्राखन में जो लड़के इंजिनिंग कर रहे हैं या जो इंजिनियर्स है उनकी जो wages की जो parity है उन्हे राजों के बराबर ज़रू होने चाहिए तो सर्फ जो आगे जो industries आ रही होंगी जो phase two से को रहा है जिससे मन्रेगा को भी लाब होगा हमने यह भी कर दिया कि जो contract लेवर पर भी मजदूर आएगा उसको आप चेक से पे करेंगे लिगे यह जो इन्होंने बात उठाई है यह मेरी संग्यान में पहली बार आई है मैं दिखूंगा कि parity होनी चाहिए मने सम्तुल होने चाहिए जो हमारे इंजरेंस को यह पासा मिल रहा है जो दूसरी उद्ध्योड लेगे है हरियाना में है पंजाब में है उत्तर पुदेश में मैं इस बात पर जरूर ध्यान दूँगा असर आप अपने आपको कैसे establish करेंगे कि आज से 10 साल बाद जब उत्राखंड देखें आप तो आप कैसे उत्राखंड को देखना चाहिए आज से 10 साल बाद हम सबको पहले जिस जगे भी हैं चाहे मुक्ष मंतरी हों अधिकारी हैं विद्यारती हैं व्यापारी हैं सबको पहले अपने एक सोच बदलने पड़ेगी आटिटूड कि हम खामिया ना ढूड़े हम रास्ता निकाले कि हम कैसे आगे बढ़े और अगर ये सोच हमारी हो जा हैं तो आपको किस लकाश कौन सा सक्टर आप देखते हैं जहां सबसे ज़्यादा ग्रोथ की गुंजाली है टूरिज्म हमारे अधार्मिक टूरिजम है हमारे नाच्रल टूरिजम है हमारे एडवेंचर स्पोर्ट है मैंने टेरी मेंचर स्पोर्ट अकेडमी का शिलनास किया पूरे टेहरी जील के चारों तरफ एक नहीं कली काबिनेट ने एक अथारिटी बिना दी इसका मेरी चेर्मनू तुरिजम में इता पोटेंशल है कि हम पूरा उत्राखंड के अर्सवस्ता को ठीक कर सकते हैं आप सुजलन को देखिए सारी कॉनमिक के सीज़ पर टूरिजम पर हमापस तो टूरिजम भी है और पावर भी है और 27000 मेगावाट बिजलिम पैदा कर सकते हैं तो कुछ थोड़ा सा लोगों को सोच बदलनी पड़ेगी आगे आना पड़ेगा और सरकार सही दिशा में हैं और सरकारे आती हैं सरकारे जाती हैं इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा क्योंकि उत्राखन में जो मूलभूत समस्या हैं उसको हमारे राजनितिक लोग जानते हैं पार्टियां जानती हैं और हम केम सरकार की मदद से यहां परिवर्तन करने के लिए और खुशाली लाने के जील है तो हमको नए जगे निकालने अब जैसे गैरसेंट क्या है गैरसेंट एक नया हिल स्टेशन बनेगा तो हमको इस तरह का इंवेस्मेंट चाहिए राज जिसकारपरास पैसे नहीं है हम ऐसी पॉलिसी ला रहे कि लोग इंवेस्ट करें प्रायर टूरिजम सेक्टर में और वहां इंफ्रास्ट्रक्टर चाहिए रोट चाहिए हम बाइस वो ला रहे हैं हेलिड्रोम्स हेलिकॉप्टर के लिए हम आपका पिथोड़ा गड़का चिन्जाली शॉडका गोचर का तीनों एरिफील्स को अपग्रेट कर रहे हैं पंद अगर अप्रेट कर दिया है आज दूरदर्शन के स्टूडियो में रहे उत्राखंट के कोने कोने से दर्शकों ने सवाल पूछे मुख्यमंत्री जी ने कई जो हमारे दर्शक थे उनके समस्याओं का समाकरण निराकरण यहीं से कर दिया और कुछ लोगों को अपने दफ्तर और अपने आवास परामंत मुख्यमंत्री ने कर वहां तक पहुंचे ताकि उनकी समस्याओं का वास्तविक रूप से हल हो सका रोतराखंट के विकास में किस तरीके की योजनाय बनाई जानी चाहिए किस तरीके से उनका इंप्लीमेंट किया जाना चाहिए इन तमाम विश्यों पर उतराखंट के बहुत कीमती समय हमारे को दिया इसके लिए बहुत-बहुत धन्यवाद करते हैं मुख्यमंत्री जाप हमारे साथ आए बहुत-बहुत धन्यवाद सर्थ कि अगया तो लगा होगा है